हेलो फिंड्स आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे DBMS में जो नॉर्मालाइजेशन का पार्ट होता है उस नॉर्मालाइजेशन का टेकनिक एपलाई करके एक प्रॉब्लेम को हम लोग स्वॉल्ब करेंगे तो इस टेप का जो प्रॉब्लेम होता है ये गेट एकजाम में एक कॉमपसरी कोश्चन है मलब ये कोश्चन हम लोग का आता ही है तो कोश्चन क्या है कोश्चन है मेरा एक आर रिलेशन दिया गया है उसके अंदर A, B, C, D, E, पांचो एक्रिव्यूट्स है ठीक है चेक दा हायस्ट एन एफ मलब हायस्ट नॉर्मल फॉर्म हम लोगों यहां से निकलना पड़ेगा ठीक है और हम लोगों यहां पर चार एबडी दे दिया गया है तो इन चारों एबडी से हम लोगों को ये जो रिलेशन है इन रिलेशन में से कौन सा normal form में हैं वो हम लोगों को निकलना पड़ेगा highest normal form तो हम लोगों को मालूम है कि most probably हम लोग 4 normal form के उपर काम करते हैं एक है 1NF, 2NF, 3NF और BCNF ये 4 normal form के उपर हम लोग काम करते हैं normally तो इन 4 में से कौन से normal form ये जो relation है, ये relation कौन से normal form के अंदर जाके belong करता है, तो इसके answer जाने से पहले, step by step इसका कुछ procedure है, तो सबसे पहले, step 1 में क्या होगा, ये जो मेरा FDs दे दिया गया है, इन में से हम लोगों को candidate key find out करना पड़ेगा, मलब क्या-क्या candidate key है, वो सबसे पहले हम लोगों को निकलना पड़ेगा, using closer property के through से, ठीक है, तो सबसे पहले, closer हम लोग कैसे निका लेंगे, मलब candidate की हम लोग, ये जो FDs दे दिया गया है, इन में से candidate की हम लोग कैसे निका लेंगे, तो सबसे पहले जो FDs है, AB arrow C है, तो मैं AB का closer मैं निकार रहा हूँ, मलब मैं check करके देखूंगा, AB मेरा candidate की है की नहीं है, ठीक है, तो हम लोग को तो मालूम ही है, AB अपने आपको identify कर सकता है, मलब सिर्फ dependency का जो rules होता है, तो AB AB को ही identify करेगा, ठीक है, उसके बाद देखिए, AB C को identify कर रहा है, मलब यहाँ पर मैं C लिख सकता हूँ, इसके बाद देखिए, C D E को identify कर रहा है, तो यहाँ पर मैं D E भी लिख सकता हूँ, उसके बाद देखिए, E F को identify कर रहा है, तो E F यहाँ पर मैंने लिख दी है, उसके बाद F A को identify कर रहा है, तो A तो मैंने अगर right hand side में मलब table के अंदर जो भी रहेगा वो अगर right hand side में आ जाएगा तब जगर left hand side में जो कुछ भी है उसको हम लोग candidate की बोल सकते हैं इस table के respected तो इस relation में एक candidate की हमको मिल चुका है AB plus तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ AB plus अब हमको चेक करना है कि AB plus को छोड़ कर और भी कुछ candidate की है की नहीं है तो इसका एक simple से trick अब लोग को मैं बता रहा हूँ तो अब कौन सा ऐसा FD है जो candidate की होगा उसके लिए हम यह जो इहाँ पर जो चारो FD दिया गया है इन में से मैं चेक करूंगा right hand side में किसी का A और B है की नहीं है क्योंकि मुझे पता चल गया है A और B candidate की A B प्लस A candidate की है मतलब A B candidate की है वो मुझे पता चल गया है तो मुझे धूनना है कि यहाँ पर right hand side में A और B में से कोई है की नहीं है तो इसमें जाने से पहले मुझे और एक चीज़ confirm करना पड़ेगा कि A और B डोनों क्या individual candidate की है वो भी मुझे confirm करना पड़ेगा candidate की नहीं बोल सकता तब जाके A B मेरा super की हो जाएगा ओके फ्रेंड्स तो आगे बढ़ने से पहले मैं एक बाद चेक करके देख लेता हूँ A प्लस और B प्लस मलब A प्लस इकोल टू A B C D E F और B प्लस इकोल टू A B C D E F आ रहे की नहीं आ रहे है अगर आ जाएगा तब ज से मुझे और कुछ नहीं मिलेगा क्योंकि A के बाद और कुछ इहाँ पर नहीं है उसी तरह B प्लस से मुझे B मिल सकता है और B के बाद मुझे और यहाँ पर A B में कुछ भी नहीं है तो मैं यहाँ से एक चीच कंफर्म हो पा रहा कि A और B इंडिविजुली candidate की नहीं होगा और यह candidate की कब बनेगा जब A B दोनों एक सत मर्ज हो जाएगा ओके फ्रेंट तो अब मुझे क्या ढूनना है अब मुझे second candidate की ढूनना है तो second candidate की ढूनने के लिए मैं क्या करूंगा मैं check करके देखूंगा A B में से right hand side में कोई है की नहीं है तो यहाँ पर देखिए A already present है तो A के इधर में क्या है मेरा F है तो A के position पर मैं A बिठा देता हूँ तो A B प्लस तो A B प्लस भी मेरा एक candidate की होगा कैसे होगा A B अपने आपको identify करेगा मलब A B A B को ही करेगा A A को identify कर रहा है यहाँ पर A आ गया अब यहाँ पर देखिए A B A B इन सब को identify कर रहा है तो इसक पर C को identify कर रहा है उसके पर C D E को identify कर रहा है तो D E यहाँ पर लिख दिया उसके पर E F को identify कर रहा है एप तो अलड़ी आ चुका है तो इसका मलब A B प्लस भी मेरा एक candidate की बन चुका है तो इहाँ पर मैं लिख देता हूँ A B प्लस इसके बार वही सेम टेक्निक एकदम कहीं पर F या B है की नहीं है हाँ यहाँ पर F है तो F किसको identify कर रहा है E को मलब E के थुरू से मैं E को identify कर पा रहा हूँ तो F के position पर मैंने E को बिठा दिया मलब अब मैं चेक करूँगा E B प्लस मेरा candidate की है की नहीं है तो E B प्लस E B को ही identify करेगा ठीक है E F को identify कर रहा है तो ह् 2019 है यहाँ पर F को लिख दिया अब B F यह फिर क्वेहा है अब B F या भी भी आफ भी देखिए इन सब को identify कर रहा है तो भागे सब को मैं Easily यहाँ पर लिख सकता हूँ यहाँ पर अगर आप लोगका problem है तो F arrow A F A को identify कर रहा है A B हो चुका है A B किसको identify कर रहा है C क।को file to C, D और E को identify कर रहे हैं, तो मैं यहाँ पर D लिख दे हैं, क्योंकि E तो मैं already लिख चुका हूँ, तो EB प्लस भी मेरा candidate की बन गया है, अब E और B में से right answer में कोई और है, हाँ है, यहाँ पर E है, तो E किसके द्वारा identify हो रहा है, C के द्वारा identify हो रहा है, तो C के position पर, sorry, E के position पर मैं अब C लिख सकता हूँ, तो C, B, मुझे चेक करणा है, कि C, B प्लस भी candidate की है की नहीं है, तो C, B, C, B को identify करेगा, ठीक हैं, उसके बाद B, C, D, E को identify करई हैं, e b plus comma c b plus भी मेरा candidate की बन गया है अब इहाँ पर c के जाएगा a b, a b तो अलड़ी हो चुका है तो और करने का जूरत नहीं है तो मुझे अभी तक एक चीज confirm हो चुका है कि यह जो relation दे दिया गया है और इहाँ पर जो a b दे दिया गया है इस relation और a b d के through क्या क्या candidate की हो सकता है वो हम लोगों को पता चल चुका है यह चारो a b d इस question के अंदर है बनलब normally हम लोगों का ऐसा भी question आता है एक relation दे दिया जाता है कुछ a b d दे दिया जाता है उसके बाद बोल दिया जाता है question में find out the candidate की from the following a b d ठीक है तब जायके इहां पर ही मेरा यह answer खतम हो जाएगा पर अभी मेरा जो question है इस question में highest nf निकलने के लिए बोला गया है ठीक है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा अब second step में जाना पड़ेगा step 2 step 2 में क्या होगा अब हम लोगों निकलना है कि prime attribute और non prime attribute कौन कौन सा है मलब prime attribute होगा candidate की के अंदर candidate की के अंदर मलब जो जो attribute देकर मेरा candidate की design होता है उसी को हम लोग prime attribute बोल सकते हैं जैसे कि यहाँ पर जो result मिला है मुझे उसके हिसाब से मेरा prime attribute होगा a, b, c e, मैं alphabetic order में लिग लेता हूँ e, और f यह 5 होगा मेरा prime attribute ठीक है और non prime attribute क्या होगा इन 5 को छोड़ कर और जो बचा हुआ है सिर्फ d ही बचा हुआ है तो d हो गया मेरा non prime attribute ठीक है अब होगा step 3 step 3 step 3 में मुझे क्या find out करना है find out करना है कि highest normal form हमको find out करना है तो मेरे पास 4 abd दिया गया है a, b, arrow, c c, arrow, d, e e, arrow, f e, arrow, f और f, arrow, a यह 4 मुझे दिया गया है यह जो 4 abd है इन 4 abd में से आप मुझे चेक करना है कि यह कौन सा form में है तो सबसे पहले जो सबसे highest form है वही से हम लोग चेक करना है start करेंगे मालब b, c, e, n, f से हम लोग चेक करना है start करेंगे क्योंकि b, c, e, n, f सबसे highest form में है ठेक है तो b, c, e, n, f इन 4 abd में से मुझे abd को चेक करना पड़ेगा कि कौन-कौन सा abd मेरा b, c, e, n, f form में आता है तो b, c, e, n, f का definition होता है कि abd का जो left hand side में होता है left hand side में जो होता है वो क्या candidate की है मनलब ये जो 4 abd है इन 4 abd का जो left hand side है left hand side में जो भी है वो क्या candidate की है अगर वो candidate की होगा तब जाके मैं बोल सकता हूँ वो जो डीज है वो मेरा BCNF पे है तो इसमें देखिए लेपन साइड में मेरा AB है मैं तो पहली find out कर चुका हूँ कि AB मेरा candidate की है तब जगे मैं बोल सकता हूँ कि BCNF मेरा एक AB arrow C जो है वो BCNF के अंदर आ सकता है तो यहाँ पर जो है AB मेरा candidate की नहीं था तो इसलिए AB मेरा BCNF नहीं होगा AB AB मेरा candidate की में नहीं था इसलिए AB मेरा BCNF नहीं होगा तब जगे मैं यह देखकर बोल सकता हूँ कि यह जो relation दे दिया गया है या फिर ABDs दे दिया गया है वो मेरा BCNF में नहीं है तो मलब एक भी अगर एक भी cross हो गया तब जाके मैं उसको बोल दूँगा कि वो BCNF में नहीं है ठीक है तो यहाँ पर तो 3-3 cross आ चुका है अब मैं इसको check करूँगा कि यह मेरा 3NF है कि नहीं है तो अब यहाँ पर देखिए BCNF का जो definition था BCNF का definition यही था कि सबसे पहले उसको 3NF होना परेगा तो इसका मलब क्या है अब अगर यह BCNF में आ चुका है तो मुझे अब यह इसको अब मुझे 3NF के लिए चेक करने का जोरुती नहीं है क्योंकि अब यह मेरा 3NF में होगा ही होगा क्योंकि BCNF का definition यह बता रहा है कि अगर यह BCNF होगा तो उससे पहले उसको 3NF होना परेगा तो तब इसका मलब क्या है यह मेरा 3NF है तो होगा ही होगा तो इसको मैंने टीक लगा दिया अब इन तीनों में से चेक करना है कि कौन कौन सा 3NF के अंदर आता है अब 3NF का रूल्स क्या है 3NF का रूल्स है कि left hand side जो है वो candidate की होगा और right hand side जो है उसको एक prime attribute होना परेगा left hand side को हम लोग को candidate की होना परेगा और right hand side को prime attribute होना परेगा इन दोनों में से कोई एक condition अगर true होगा तब जाकर मैं बोल सकता हूँ कि वो 3NF में है तो अब मुझे चेक करना है कि दोनों में से कोई एक condition अगर satisfy होगा तब जाकर मैं उसको बोल सकता हूँ कि वो relation मेरा 3NF में है तो इसमें देखिए left hand side में जो है ये तीनों ही मेरा candidate की नहीं है पर right hand side में देखिए ये जो है right hand side में इसका F है तो A मेरा already एक prime attribute था यहाँ पर देखिए A मेरा एक prime attribute है तो मैं इसको बोल सकता हूँ कि ये मेरा 3NF में है यहाँ पर मेरा A है A भी मेरा एक prime attribute में है तो ये भी मेरा 3NF है मैं बोल सकता हूँ पर यहाँ पर D और E है तो D सिर्फ non-prime attribute है D देखिए non-prime attribute हो चुका है तो यह मेरा non-prime attribute का field हो गया है तो मैं इसको आफ confidently बोल सकता हूँ कि यह मेरा 3NF पर नहीं है अब मुझे चेक करना है कि 2NF है कि नहीं है तो एक नहीं है तो इसका मलब highest इसका जो ABD बोला गया है वो मेरा 3NF नहीं होगा मनलब यह जो 4 ABD दिया गया है 4 में ठीक होना परेगा मनलब 4 ही अगर true होगा तब जैके मैं बोल दूँगा कि वो उस normal form में है अब 2NF में हमको चेक करना है तो 2NF में देखिए अगर यह मेरा 3NF है तो आखे बंद करके मैं बोल सकते हूँ यह मेरा 2NF होगा क्यों होगा क्योंकि 3NF का definition नहीं था कि सबसे पहले उसको 2NF होना पड़ेगा तो इसका मनलब यह मेरा 2NF होगया यह भी मेरा 3NF न था तो यह भी मेरा 2NF होगा ठीक है अब मुझे चेक करना है कि यह जो है यह मेरा 2NF में होगा कि नहीं होगा तो 2NF का जो फॉर्मूला है 2NF का फॉर्मूला बता रहा है कि partial dependency नहीं होना चाहिए तब जाके मैं उसको बोल दूँगा कि वो मेरा 2NF में होगा partial dependency नहीं होना चाहिए अब पर्सेल डिपेंडेंसी का मलब क्या है पर्सेल डिपेंडेंसी का मलब होता है कि जो identify होगा मलब यहाँ पर जो identify हो रहे है राइट हैं साइट में जो identify हो रहे है वो मेरा अगर कोई non-prime key को identify करेगा राइट हैं साइट में जो identify हो रहे है उसमें अगर कोई non-prime की रहेगा तब जाके वो personal dependency hold कर जाएगा तो यहाँ पर जो de है इन दोनों में से देखे यह non-prime है तो c एक non-prime variable को identify कर रहा है तो यह identify करने का मर्लब है कि यह personal dependency hold हो जा रहा है अगर यह दोनों ही मेरा prime attribute होता तब जाके मैं बोल देता है कि यह personal dependency hold नहीं हो रहा है पर यहाँ पर ऐसा नहीं है यहाँ पर personal dependency hold हो जा रहा है तब जाके मैं इसको बोल पहूंगा कि यह 2NF भी नहीं है मेरा अब मैं इसको check करूंगा कि 1NF है कि नहीं है तो आप बात यहाँ पर आता है कि अगर ये 2NF होगा तो ये तो 1NF होगा ये भी 1NF होगा क्यों होगा क्योंकि 2NF होने के लिए सबसे पहले उसको 1NF होना पड़ेगा तो ये तीनों तो हो चुका है अब सवाल है कि ये मेरा 1NF होगा की नहीं होगा हाँ ये भी मेरा 1NF होगा क्यों होगा क्योंकि question जो है वो already मेरा हमेशा 1NF में ही होता है 1NF मलब atomicity का जो rules है वो rules वो hold हमेशा ही करता है ठीक है तो मेरा यहाँ पर question में था कि highest number from क्या होगा answer होगा मेरा 1NF या फिर कुछ-कुछ question में ऐसा बोल दिया जाता है कि समझ लो कि मेरा जो relation दे दिया गया है वो already 1NF में है कि अगर बोल दिया जाएगा तब भी वो 1NF लेकर करना पड़ेगा अगर नहीं बोल दिया जाएगा तब भी हम लोगों को माल देना पड़ेगा कि मेरा जो relation है वो already 1NF में है तो यह जो question है, इस question का answer होगा मेरा 1NF, हाइस्ट normal form क्या होगा 1NF होगा मेरा highest normal form तो friends, अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो मेरा जो channel है उसको subscribe कर देना साथी साथ bell button को भी प्रेस कर देना क्योंकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूंगा उसका notification आप लोगों के पास पहुँच जाए Thank you friends